बीते कुछ दिनों से हल्दी की कीमतों में तेजी देखी जा रही है। इसकी वजह हल्दी की नई आने वाली फसल का उत्पादन कम होना मानी जा रही है। साथ ही कारोबारी इस समय हल्दी की खरीद भी बढ़ा रहे हैं। हल्दी की नई फसल मार्च महीने में आने वाली है। कारोबारियों के मुताबिक नई फसल आने तक इसकी कीमतों में तेजी जारी रह सकती है। बीते दो तीन कारोबारी दिनों से हल्दी के वायदा भाव चढ़ रहे हैं। पिछले सप्ताह commodity exchange national commodity and derivatives exchange पर शुक्रवार को हल्दी का अप्रैल अनुबंध चौदह हजार सात सौ रुपये के पार पहुंच गया है। जानकारों के मुताबिक हल्दी की कीमतों में आ रही इस तेजी की वजह इसके उत्पादन में कमी आने की संभावना है। commodity जानकारों का कहना है कि हल्दी की नई फसल मार्च महीने में आना शुरू होगी। प्रतिकूल मौसम के कारण इस साल हल्दी की पैदावार कम हो सकती है। शुरुआती अनुमान के मुताबिक इस साल करीब 9.5 लाख टन हल्दी का उत्पादन होने की संभावना है, जो पिछले साल के उत्पादन 11.50 लाख टन से कम है। इसलिए अब हल्दी के भाव में तेजी आने लगी है। वही बाजार जानकारों का मानना है कि कम उत्पादन की संभावना के बीच इस समय हल्दी की मांग निकल रही है, इसलिए इसकी कीमतों में तेजी का माहौल बनता दिख रहा है। आगे भी तेजी जारी रह सकती है। साथ ही अभी फिलहाल हल्दी का स्टॉक भी कम ही है और उत्पादन भी कम होने वाला है। ऐसे में नई फसल आने तक इसके भाव बढ़कर सोलह हजार रुपये प्रति क्विंटल तक जा सकते हैं। Bureau report, market times TV.